हेलो एवरीवन, आज है 10 अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड के बारे में। देखिए सिक्सटी सेवन रुपीज़ के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है। आज ना ही उतनी बड़ी तेज़ी है, ना ही उतनी बड़ी गिरावट है और मार्केट का भी यही हाल रहा है। वीडियो में बातचीत करेंगे इस कंपनी में, क्योंकि देखा जाए तो भैया ये वो कंपनी है जिसने कई बार कई बड़े बड़े बोनस अनाउंस किए हैं, दिए भी हैं। और हाल फिलहाल में ही उसके अंदर, मतलब पिछले साल ही अगर आप देखो तो मदरसन सुमी वायरिंग भी इसी का पार्ट हुआ करती थी, जो इससे अलग हुई, एक अलग एंटिटी के तौर पर लिस्ट हुई और जिस साल लिस्ट हुई उसी साल इसने भी बोनस दे दिया। तो वीडियो में स्पेसिफिकली बात करेंगे कि भैया मदरसन सुमी, जो पहले मदरसन जो जो पहले मदरसन सुमी थी और अभी संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल कही जाती है, 67 पे ट्रेड कर रहा है, वहाँ पर क्या मौके बन रहे हैं। वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो सिक्सटी सेवन रुपीज़ का ये शेयर है। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो ये गिरा है, पंद्रह परसेंट तक गिर चुका है। लगातार गिरा था, सिक्सटी टू पर आया, वापस तेज़ी पकड़ ली और अभी उसी रेंज के आसपास ये भटक रहा है। ना ही कोई बड़ी तेज़ी है, ना ही कोई बड़ी गिरावट है। अगर बात करेंगे पिछले एक साल की तो पिछले एक साल में अभी भी तीस परसेंट की गिरावट है। इससे पहले भी ये सिक्सटी टू पे गया, बड़ी तेज़ी दिखाई, अस्सी रुपये तक पहुंच गया, उससे ऊपर गया, वापस गिरा ये। अब वापस कोशिश कर रहा है ये ऊपर जाने की। और देखा जाए तो एक साल में कोई ज़्यादा इसने पैसा बनाकर नहीं दिया है। इवन पाँच साल में भी देखो तो 55 परसेंट की अभी भी गिरावट है। लेकिन हमेशा ये तब आपको बाइंग के मौके देगा जब ये सस्ता मिल रहा हो, जब लोअर प्राइस पे ट्रेड करेगा, मतलब समझ लो खरीदारी के मौके बनेंगे यहाँ पर। अगर आप मैक्सिमम ग्राफ भी इसका देखोगे तो भैया कई बार ऐसा हुआ है कि बड़ी तेज़ी के बाद बड़ा करेक्शन आया है, फिर बड़ी रफ्तार दिखाई है, फिर बड़ा करेक्शन आया है, फिर बड़ी रफ्तार दिखाई, फिर बड़ा करेक्शन आया और फिर बड़ी रफ्तार की तरफ भागेगा ज़रूरी आने वाले दौर में। देखिए कंपनी देखा जाए तो ऑटो पार्ट्स एंड इक्विपमेंट बन, बनाने वाली कंपनी है, अच्छी कंपनी है। इंडिया के साथ साथ इंडिया के बाहर भी इनका काफ़ी बड़ा बिजनेस चलता है। और अभी जिस तरीके से टाटा मोटर्स की रिपोर्ट आई जेएलआर को लेकर कि इनके यूरोपियन बाज़ार में अच्छा बिजनेस हो रहा है, चाइना में अच्छा हो रहा है, यूके में अच्छा बिजनेस हो रहा है, तो कहीं ना कहीं मैं मान के चल रहा हूँ कि सेम सिचुएशन शायद संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल की भी होगी कि उनका भी एक बहुत बड़ा मार्केट भैया विदेश में ही है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मैं मान के चलूँगा कि यहाँ पर भी आपको अच्छी चीज़ें देखने को मिल सकती है। रीज़न क्या है कि इस कंपनी के जो क्लाइंट्स हैं ना, वो बड़े बड़े दिग्गज प्लेयर है। चाहे मर्सिडीज़ की बात करें, बीएमडब्ल्यू की बात करें, फॉक्सवैगन की बात करें, ये इनके क्लाइंट्स हैं। इन्हीं से भैया वो पार्ट्स खरीदते हैं, जो कि बड़ी बात है। अगर हम बात करने जाए कंपनी में तो 67 लाख से भी ज़्यादा का आज वॉल्यूम हमें देखने को मिला, जो कि अच्छी बात है। इतना ही नहीं, अगर आप देखोगे तो 100% लोग according to money control user कह रहे हैं खरीदारी करो। देखो मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन है, लेकिन कहाँ पर वो मैं आपको वीडियो में आगे चल आगे चल के बताऊंगा। लेकिन एक चीज़ ज़रूर है कि जब ये महंगा बिक रहा हो तब नहीं, लेकिन जब सस्ता बिक रहा हो तब खरीदारी के मौके हमेशा बनेंगे। यहाँ पर कंपनी अगर आप देखोगे तो डिविडेंड भी पे करता है और अच्छा पे करता है ये। इससे पहले ये डेढ़ रुपये तक का डिविडेंड सालाना पे कर रहा था। पिछले साल पैंसठ पैसे का पे किया इसने डिविडेंड, लेकिन आपको बता दें कि पिछले साल कंपनी डीमर्ज भी हुई थी, ये मदरसन सुमी वायरिंग अलग हुआ था और मदरसन सुमी वायरिंग ने भी पचासी पैसे का डिविडेंड पिछले साल पे किया था। मतलब दोनों का कंबाइन करेंगे तो हाँ डिविडेंड फिर आपको मिल जाएगा डेढ़ रुपये का। और हालांकि मदरसन सुमी वायरिंग ने बोनस भी दिया था और इसने भी बोनस दिया था पिछले साल। तो ये बड़ी बात है भैया, बोनस से बोनस बढ़ रहा है यहाँ पर, शेयर कई बार मल्टीप्लाई हो रहे हैं। आप देखो यहाँ पर बोनस की बात करें तो पिछले साल ही पे किया था इसने बोनस, इससे पहले 2018, फिर 17, फिर 15, फिर 13, तो कई बार ये बोनस पे कर चुका है। अगर आप इसको आज से पाँच साल बाद भी देखोगे तो हो सकता है कि आपको सत्तर पचहत्तर पे नज़र आ जाए, लेकिन पाँच साल में ये दो बार शायद आपको बोनस पे कर चुका होगा। तो देखा जाए तो जो पैसा बनेगा वो बोनस के थ्रू बनने वाला है। यहाँ पर रेवेन्यू अगर देखो तो पिछले कुछ सालों से आपको उतना बड़ा ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन अगर मैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो वो बढ़ तो रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि अब तक कंपनी का ऑटोमोबाइल बिजनेस से ज़्यादा रेवेन्यू आता था, लेकिन कंपनी अब फोकस कर रही है अपने नॉन ऑटोमोबाइल बिजनेस पर। एरोस्पेस पर कंपनी कई सारी बड़ी बेट ले रही है, कई छोटी मोटी कंपनी को उन्होंने अक्वायर भी किया है, बोइंग जैसी बड़ी कंपनी से इनको ऑर्डर भी मिला है, और ट्रांसपोर्टेशन, एरोस्पेस कंपनी बहुत कुछ कर रही है यहाँ पर। और कहीं ना कहीं इसकी वजह से इनके रेवेन्यू में आपको बढ़ोतरी देखने को मिल भी रही है। आप देखिए जो पिछले साल दिसंबर क्वार्टर में जो सोलह हज़ार करोड़ का रेवेन्यू था वो बीस हज़ार पे आ गया। क्वार्टरली रेवेन्यू है ये बीस हज़ार करोड़ इनका। और जहाँ तक बात करें प्रॉफिट्स की तो प्रॉफिट शानदार है, सौ एक सौ बाईस करोड़ का प्रॉफिट एक सौ चालीस में कन्वर्ट हुआ, फिर ढाई सौ में हुआ, फिर साढ़े चार सौ। लेकिन हाँ, अब देखना होगा कि मार्च में कैसे आता है, क्योंकि भैया अब एक्सपेक्टेशन लोगों की बढ़ चुकी है। अब लोग इससे बड़ी कैंडल देखना चाहते हैं, चाहे प्रॉफिट की बात करें चाहे रेवेन्यू की बात करें, लोग इससे बड़ी कैंडल देखना चाहते हैं। और अगर वो दिखाने में कामयाब हो जाते हैं तो बहुत अच्छी बात होगी, लेकिन अगर नहीं हो पाते हैं तो शॉर्ट टर्म के लिए पेन तो थोड़ा बहुत भुगतना पड़ेगा इन्हें। संवर्धना की बात करने जाए कंपनी के बारे में तो यहाँ पर देखो तो 47 का इसका पी रेशो है, सेक्टर पी 130 का है, सस्ता कह सकते हो आप इसको अभी भी। 79% एनालिस्ट भी कहते हैं खरीदारी करो। जहाँ तक बात करें हम शेयर होल्डिंग की तो शेयर होल्डिंग में जो प्रमोटर के पास होल्डिंग है वो निकल कर आई है 68.16%, अच्छी होल्डिंग है ये। और थोड़ी सी होल्डिंग गिरवी है 0.76%, लेकिन बड़े बड़े फंड हाउस भी बहुत बड़ी क्वांटिटी लेकर बैठे हैं। 8.90% mutual fund, 3.12% domestic institution, 8.24% F Is. और आपको बता दें कि ये जो होल्डिंग है ये दिसंबर क्वार्टर की है। दिसंबर से अब तक बहुत कुछ चेंज शायद हो सकता है। मार्च क्वार्टर के अभी तक आई नहीं है शेयर होल्डिंग पैटर्न, लेकिन देखना इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि अगर आप देखोगे तो इस साल इस महीने अगर आप देखो तो गिरा तो है ये शेयर, इवन 83 रुपीज़ से गिरा है। और वो गिरावट की वजह भी ये थी कि एक बड़ी ब्लॉक डील हुई थी जिसके ज़रिए गिरावट आई, और ब्लॉक डील भैया मार्केट प्राइस से काफ़ी कम प्राइस पर हुई थी, इसलिए गिरावट भी आई थी। लेकिन हाँ, जिस प्राइस पर ट्रेड कर रहा है उतने कम प्राइस पे नहीं हुई थी, ठीक है, उससे ऊपर ही ब्लॉक डील हुई थी। कंपनी में अगर अगर हम देखने की बात करें संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल की, तो इनके रेवेन्यू भी अच्छे हैं, इनके प्रॉफिट्स भी अच्छे हैं, शेयर होल्डिंग भी अच्छी है, कंपनी प्रॉफिट भी कर रही है, कंपनी का लॉन्ग टर्म का आउटलुक भी अच्छा आ रहा है, कंपनी के अच्छे अच्छे बड़े क्लाइंट्स भी है। और देखो ऑटोमोबाइल सेक्टर डेफिनेटली आने वाले दौर में फोकस में रहेगा, लेकिन अभी भी बहुत सारे चैलेंजेस है जो इनको परेशान करेंगे। देखो हम मान के चल रहे हैं कि चलो टाटा और टाटा के जो जेला के जो आज नंबर्स आए हैं, मतलब आए नहीं है एग्जैक्टली, लेकिन जो बताया जा रहा है कि जेला के इतना है, तो वो एक एंकरेजमेंट के तौर पर काम करेगा। देखो जो दिक्कतें थी चाइना में, यूरोप में, यूके में, वो शायद थोड़ी सी सॉर्ट आउट हो रही है। वो एक ये एक तरीके का अंदाज़ा आप लगा सकते हो यहाँ पर। लेकिन हाँ, ये कहना कि सब कुछ बेहतर हो चुका है, ये जल्दबाजी होगी। अभी भी मुझे लगता है कि 67 68 रुपीज़ थोड़ा सा ये महंगा है और आने वाले दौर में थोड़ा सा और करेक्शन आपको देखने को मिलेगा। खरीदारी के मौके जो है वहाँ पर 60 से पैंसठ रुपए के बीच में रहेंगे। इनिशियल बाइंग के जो मौके हैं संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल में, वो 60 से पैंसठ रुपए के बीच में होंगे इनिशियल बाइंग के मौके। उसके बाद मान लीजिए कि बाज़ार अगर मंदी के दौर से गुजरता है और ख़राब सिचुएशन से गुजरता है, तो नीचे के लेवल पर आपको एवरेज करने के मौके ढूंढने चाहिए और वो 55 से 60 रुपए के बीच का नेक्स्ट लेवल होगा एवरेज करने का। तो यहाँ पर मैं इतना ही कहूँगा अभी के लिए कि ख़रीदारी करी है तो बने रहिए, लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। मुझे लगता है कि शायद थोड़ा सा और फर्दर करेक्शन यहाँ पर बनना चाहिए और वहाँ पर एक अच्छे खासे मौके बनेंगे खरीदारी करने के, तो वहाँ पर आपकी नज़र होनी भी चाहिए। और देखो ऑटोमोबाइल सेक्टर डेफिनेटली कुछ वक्त के लिए प्रेशर में रहेगा अगर इंटरेस्ट रेट इसी तरीके से बढ़ते रहे, हालांकि बढ़े भी हैं। यहाँ पर आरबीआई ने नहीं बढ़ाए हैं इस बार, लेकिन साथ में ये वार्निंग देकर भी कहा है कि देखो हम इस सिचुएशन को टेस्ट कर रहे हैं, अगर सिचुएशन कंट्रोल में नहीं आती, मंदी बढ़ेगी, तो हम आगे बढ़ा देंगे इसको। तो ये एक टेस्टिंग फेज कह सकते हो आप इसको, लेकिन अभी भी शायद यहाँ पर भी बढ़ सकता है और ये सारी दिक्कतें पैदा करती है कंपनियों में ये सारी चीज़ें। तो देखो खरीदारी करिए, बने रहिए। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है, साठ से पैंसठ रुपए की रेंज पर आपकी नज़र होनी चाहिए इनिशियल बाइंग के लिए। पचपन से साठ रुपये का रेंज होगा एवरेज करने के लिए। इसके अलावा कुछ और कंपनियां भी है जो भी इसी सेक्टर से बिलोंग करती है। एक तो है मिंडा कॉर्प 255 का, यहाँ पर तीन परसेंट की बड़ी रफ्तार आई है मिंडा कॉर्प में। मदरसन सूमी की बात करें वायरिंग की, ये पचास रुपये के नीचे है और आज ढाई परसेंट तक गिरा है ये। वैरोक की बात करें, वैरोक तो भैया जहाँ था वहीं पर 260 पर है, लेकिन बहुत बड़ी गिरावट वैरोक अब तक दिखा चुका है। अगर आप देखो तो वैरोक अच्छे खासे प्राइस पे था। वैरोक अगर आप देखो तो एक साल पहले ये साढ़े चार सौ रुपये से भी ऊपर ट्रेड कर रहा था, आज दो सौ साठ पर ट्रेड कर रहा है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊं तो जिस किसी कंपनी के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं उसका नाम लिखिए, जिसकी सबसे ज़्यादा कमेंट आएगी अगला वीडियो उसी के ऊपर होगा। वीडियो को यहीं पर एंड करूँगा, पसंद आए हो तो लाइक कर शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.